नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Amit health Mitra में। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये पौधा है आक का। इसको संस्कृत में या फिर शुद्ध हिंदी में मदार बोला जाता है, देसी भाषा में इसको आंकड़ा या फिर आक बोला जाता है। ये कहीं भी आपको मिल सकता है, खाली पड़े प्लॉट में या फिर बंजर गाह भूमि में, या फिर दोस्तों आपको ये मिल सकता है किसी भी मरुस्थलीय क्षेत्र में। हालांकि एक मरुस्थलीय पौधा है, लेकिन ये आपको कहीं भी बिना पानी की जगह भी मिल सकता है। आज मैं आपको एक ऐसा इसका नुस्खा बताने वाला हूँ जो कि बहुत ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद है। वैसे बात करें इसके प्रयोग की तो ये बहुत ज़्यादा उपयोगी है कई बीमारियों में। जहाँ इसके फूल काम आते हैं, वहीं इसके पत्ते भी काम आते हैं और इसकी जड़ भी काम आती है। साथ ही साथ इसमें पाया जाने वाला इसी सफ़ेद कलर का दूध भी काम आता है। सो दोस्तों, मैं आज आपको बताने वाला हूँ इसका ऐसा प्रयोग जो कि आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आज मैं बताने वाला हूँ आपको घुटने के दर्द और सूजन के लिए आक का प्रयोग कैसे करना चाहिए। इसके लिए मैं यहाँ से एक पत्ती इसकी तोड़ता हूँ और फिर इसका उपयोग बताता हूँ। दोस्तों, बात करते हैं प्रयोग की, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक ऐसा पत्ता लेना है जैसे कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर। इस तरह का आक का पत्ता लेकर आप इसको अच्छे से पानी से धो लें, साफ़ कर लें। इसके बाद सूखने के लिए रख दें। सूखना मतलब कि इसका पानी जो है वो ख़त्म हो जाए। फिर इसके बाद इस पर सरसों का तेल लगाकर इसकी सिकाई करनी है दोनों तरफ से, या तवे पे सेक सकते हैं आप। फिर उसको आप अपने घुटने पर या फिर सूजन वाले हिस्से पर कहीं भी लगाएं और उसको बांध कर सो जाएं। ऐसा करने से आपका घुटने का दर्द, जोड़ों का दर्द, पूरे शरीर का कोई भी अगर आपका दर्द है, सूजन है, वो जड़ से ख़त्म हो जाती है। सो दोस्तों, ये छोटा सा नुस्खा था जिससे आप आसानी से अपने शरीर के दर्द को, सूजन को दूर कर सकते हैं। देखिए, घुटने का इलाज जो है वो आज तक नहीं बन पाया है। दुनिया में एक सबसे बड़ी बीमारी है घुटने का दर्द और अस्थमा। इन दोनों बीमारियों का कोई इलाज नहीं है, तो मैंने आज आपको बताया है घुटने के दर्द का इलाज। सो इलाज की वीडियो आपको कैसी लगी है दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बताना। और ऐसी हेल्थ टिप्स के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।